दोस्तों, एक बार की बात है, मैं किसी अदर सिटी के अंदर, यानी कि हमारे डिस्ट्रिक्ट से अलग डिस्ट्रिक्ट के अंदर, मेरी ही स्टेट के अंदर एक मीटिंग देने के लिए गया हुआ था। जो मेरी टीम में एक बहुत एक्टिव लीडर था, अभी तो नहीं है, क्योंकि वो आपको पता है कि जो व्यक्ति शुरुआत में आपके साथ जुड़ेंगे और जब आप एक अच्छे लेवल तक पहुंचोगे तो उनमें से लगभग लगभग एक आध ही व्यक्ति जो है टिकने वाला है, बाकी सब नए उनकी जगह पे रिप्लेस हो जाते हैं, क्योंकि ये direct selling का सिस्टम है, यहाँ पे लोग आते हैं और जाते हैं, ये लगा रहता है। तो वहाँ पे मैं मीटिंग देने के लिए गया हुआ था। तो वहाँ पे मेरे बोलने के तरीके से, जब मैं माइक पे बोल रहा था तो जिस तरीके से मैं लोगों को अट्रैक्ट कर रहा था, जिस तरीके से मैं लोगों को कुछ अपनी बातें बोल रहा था, तो उनके अंदर वो जा रही थी, उनको लग रहा था कि वाकई में सही बात है। तो जिस जिस तरीके से मैंने वहाँ पे शुरुआत में लोगों को बातों बातों में फ़ोन को बंद कराया, उनको ध्यान से सुनने के लिए बोता बोला, कैसे कैसे तरीके से उनको मैंने एग्री किया कि वो अगले डेढ़ घंटा मीटिंग के अंदर सही से बैठे रहे और ध्यान से सुने। तो इन चीज़ों से प्रभावित होकर एक व्यक्ति उनमें से लास्ट में मीटिंग के बाद मेरे से पर्सनली मिला और उसने बहुत ज़्यादा यानी कि मेरी तारीफ़ की कि आप बहुत अच्छे स्पीकर हैं, आप बहुत अच्छा बोलना चाहते हैं। तो मुझे एक बार तो ये लगा कि शायद ये किसी और कंपनी में ना हो, और कई बार ऐसा होता है कि कुछ लोग तारीफ़ करके और फिर बाद में आपको धीरे धीरे कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं। तो उन्होंने नंबर भी लिया, मैंने नंबर भी दे दिया, लेकिन उन्होंने जाते जाते एक चीज़ बोली कि मैं आपसे बात करूंगा। तो मेरे को और भी डाउट हुआ कि यार वाकई में ऐसी बात हो सकती है कि ये शायद किसी और कंपनी का ना हो और हमारी मीटिंग के अंदर बैठा हो, तो अब ये सोचता हूँ कि मेन लीडर को ही तोड़ लें। तो कुछ दिन के बाद उस व्यक्ति की कॉल आती है, तो उन्होंने कहा कि मैं फलाना व्यक्ति बोल रहा हूँ, आप वहाँ पे मीटिंग देने आए थे, मैं बहुत प्रभावित हुआ आपकी मीटिंग से। फिर से उन्होंने थोड़ी सी तारीफ़ करनी शुरू की और मुझे भी बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने बोला कि आपके पास एक बहुत ज़बरदस्त मौका है और ये मौका ऐसा है कि आप को मैं कई कंट्री के अंदर लेके जाना चाहता हूँ, जिसमें आपका वीज़ा भी मैं बन, बनवाऊंगा, आपका पासपोर्ट वीज़ा भी मैं लगवाऊंगा, आपका पासपोर्ट भी मैं बनवाऊंगा और आपको एक अच्छी खासी सैलरी भी मिलेगी। तो मैंने कहा कि वहाँ पे देखिए मैं तो नहीं जा सकता इस बिज़नेस को छोड़ के। तो उन्होंने अपने ज़बरदस्ती थोड़ा सा बताना चाहिए कि देखिए मैं वहाँ पे आयुर्वेद को प्रमोट करता हूँ और अपनी कंपनी के किसी प्रोडक्ट के थ्रू करता हूँ, यानी कि उनकी किसी ट्रेडिशनल मार्केट की कंपनी को वो प्रमोट करते होंगे आयुर्वेद में। और उन्होंने एक चीज़ और बोली कि बाहर के देशों में आयुर्वेद का जो प्रचलन है वो अपनी कंट्री से भी कई गुना ज़्यादा है। तो उन्होंने मेरे को बोला कि आप अगर वहाँ पे मेरे साथ चलते हैं कि जो आप बोलते हैं, मैंने कहा मेरे को तो इंग्लिश नहीं आती, मैं तो हिंदी में ही बात कर पाता हूँ। तो वो बोले कि नो डाउट हम जिस जगह पे प्रचार प्रसार करते हैं वहाँ पे हिंदी यानी कि आप बोल सकते हैं। वहाँ पे कुछ लोग ऐसे हैं जिनको हम जानते हैं, यानी कि अपने यहाँ से गए हुए हैं, उन लोगों में हम प्रचार करते हैं, उनके थ्रू हम आगे करते हैं, तो वो लोग तकरीबन तकरीबन हिंदी जानते हैं, तो आप हिंदी में ही उनको बता सकते हैं। तो उन्होंने बोला कि आप अगर निर्णय लेते हैं तो मैं आपको यानी कि पासपोर्ट भी और आपका वीज़ा भी लगवाने के लिए तैयार हूँ और आपको कई कंट्रियों में घूमने का भी मौका मौका मिलेगा और आपको जो इनकम है लगभग उन्होंने बताया कि एक लाख के आसपास ज़रूर मिलेगी और ये आपकी बढ़ती भी रहेगी अपने काम के अकॉर्डिंग। तो मेरे को मन में थोड़ा सा एक बार तो लगा कि यार बहुत बढ़िया मौका है, लेकिन मैंने उस समय पे क्या सोचा कि जिन दोस्तों को मैंने आज ड्रीम दिखाए हुए हैं, जिन दोस्तों की वजह से आज मैं धीरे धीरे ग्रोथ करता जा रहा हूँ, मेरी इनकम, मेरा लेवल बढ़ता जा रहा है, आज उन्हीं दोस्तों को मैं इस एक छोटे से लालच के ज़रिए मैं अकेला तो वहाँ पे इनकम कमाने के लिए चला जाऊँ तो इनका क्या होगा। और दूसरी बात, मैं वहाँ पे अकेला तो इनकम कमा सकता था, लेकिन क्या मैं और लोगों को रोज़गार दे पाऊँगा, मैंने ये भी सोचा। तो ये दो पॉइंट मैंने सोच के मैंने उस व्यक्ति को उस टाइम तो मना कर ही दिया था, उनकी फिर तीसरी बार भी कॉल आई, फिर भी मैंने उनको साफ-साफ मना कर दिया। तो ये दोस्तों एक्सपीरियंस मैं आपको क्यों सुनाना चाहता हूँ, क्योंकि हो सकता है जब आप यहाँ पे थोड़ा सा स्टेबल होना शुरू कर दें, थोड़ा सा आप स्ट्रगलिंग के टाइम में चल रहे होते हैं, तो हो सकता है उस टाइम पे आपके पास कोई ऐसी अपॉर्चुनिटी, एक ऐसा मौका आ जाए, आपको लगे कि यार मैं शायद यहाँ पे जाके कुछ अच्छा कमा सकता हूँ, और आप वहाँ से क्विट कर देते हैं, यानी कि वहाँ से छोड़ देते हैं। तो दोस्त वहाँ पे दो बातें आपको सोचना ज़रूरी है। पहली तो बात, अगर आप अच्छा कर रहे हैं और धीरे-धीरे बढ़ रहे हैं ना, तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, आप उससे भी बहुत आगे जा सकते हैं। सेकंड, जिस जगह पे आप जाते हैं वहाँ पे क्या आप औरों को रोज़गार दे पाओगे। थर्ड, पर आप ये भी देखिए कि क्या वो काम या वो जगह जिस जगह आप जा रहे हैं वो लीगल, वो एथिकल भी है कि नहीं, क्योंकि हो सकता है पैसों के लालच में आप कहीं पे ऐसी जगह पे फंस जाएं जहां पे आपको आने वाले समय में बहुत भारी मुसीबत का सामना करना पड़ सकता है। तो दोस्तों अगर आपको ये एक्सपीरियंस अच्छा लगा है तो tejpal official YouTube channel को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करें ताकि आपको पता चले या आपकी टीम को पता चले कि ऐसा भी हो सकता है। और मैं नए-नए वीडियोज़ के साथ आप सबके साथ, आप सबके सामने आता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।